आज का हम लोग का पहला प्रश्न है, तीन पुरुष तथा सात महिलाएं एक काम को पांच दिन में कर सकते हैं, जबकि चार पुरुष तथा छह महिलाएं उसी काम को चार दिन में कर सकते हैं। तो दस महिलाओं का समूह मिलकर यानी दस महिलाएं मिलकर कितने दिनों में काम को समाप्त करेंगी? तो यहाँ क्या दे रहा है, तीन पुरुष तथा सात महिलाएं काम को पांच दिन में कर सकती है, जबकि यहाँ बोल रहा है कि चार पुरुष तथा छह महिलाएं उसी काम को चार दिन में कर सकती हैं। यानी कि यहां से यहां तक का काम, यहां से यहां तक का जो काम हो रहा है दोनों सेम है। तो हम लोग लिख सकते हैं इसको तीन पुरुष यानी थ्री मैन प्लस सात महिलाएं सेवन वोमेन दोनों मिलकर पांच दिन में कितना काम करती है? उतना ही काम करेगी जितना काम चार पुरुष छह महिलाएं चार दिन में करेगा। यानी कि चार पुरुष और छह महिला का चार दिन का काम, तो तीन आदमी सात महिला का पांच दिन का काम चार आदमी छह औरत का चार दिन के काम के बराबर है। कैसे जाने के बराबर है? बोल रहा है कि तीन पुरुष तथा सात महिलाएं एक काम को पांच दिन में कर सकते हैं, जबकि चार पुरुष तथा छह महिलाएं उसी काम को उसी काम को चार दिन में, उसी काम का मतलब है कि जिस काम को ये कर रहा है सेम काम यहाँ भी हो रहा है। जब काम समान हो रहा है तो हम लोग यहाँ बराबर कर देंगे। अब इसको हम लोग हल करेंगे जिससे कि महिला और पुरुष का काम करने का क्षमता आ जाएगा। जब दोनों बराबर है तो महिला और पुरुष का काम करने का क्षमता इससे निकल जाएगा। कैसे निकलेगा? तो इस ब्रैकेट के बाहर पांच यहाँ गुना में है, तो सब में पांच से हम लोग गुना करेंगे। तो तीन में तीन पाँचे पंद्रह, सेवन में फाइव से सात पाँचे पैंतीस औरत। उसी तरह से यहाँ इस ब्रैकेट के बाहर चार गुना में है, तो चार में चार से करेंगे, चार चौक सोलह आदमी हो गया, छह में चार से छह चार के चौबीस औरत यानी वोमेन। अब औरत को औरत के साइड में ले जाएंगे और आदमी को आदमी के साइड में। तो यहाँ पंद्रह आदमी है, इसको बराबर के दूसरे साइड में ले जाएंगे हम लोग तो हो जाएगा माइनस पंद्रह मैन। अब यहाँ प्लस में ट्वेंटी फोर है औरत, इधर आएगा बराबर के दूसरे साइड में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर औरत, तो माइनस चौबीस औरत हो गया और ये माइनस पंद्रह आदमी को हल करेंगे हम लोग तो आ जाएगा ग्यारह औरत बराबर, यही वाला बराबर उतर जाएगा, बराबर यहाँ आ जाएगा वन मैन। अब यहाँ से हम लोग आदमी और औरत का क्षमता ज्ञात करेंगे। कैसे? आदमी के लिए बराबर के दूसरे साइड में अंक पर जाएंगे तो क्या मिला हम लोग को ग्यारह, यानी कि आदमी का क्षमता कितना हो गया ग्यारह। उसी प्रकार से औरत का क्षमता के लिए बराबर के दूसरे साइड में अंक पर जाएंगे, क्या मिला वन, यानी ये हो गया हम लोग का औरत का क्षमता। तो औरत और आदमी का एक दिन का काम करने का अनुपात में क्षमता आया। पूछ क्या रहा है, तो दस महिलाओं का समूह मिलकर कितने दिनों में काम समाप्त करेंगे। दस महिलाओं का समूह मिलकर यानी कि उसी काम को दस महिलाएं कितने दिनों में कर सकती हैं। अब उसी काम का मतलब काम है कितना, तो काम यही तो है जितना काम तीन आदमी सात औरत पांच दिन में कर सकता है, या फिर ऐसे बोले हम लोग कि चार आदमी छह औरत मिलकर चार दिन में जितना काम करेगा, क्योंकि जब दोनों बराबर था इसलिए तो बराबर जहां हम लोग दिए, तो दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो काम कितना मान लेते हैं ये वाला, यानी कि तीन आदमी सात औरत पांच दिन में जितना करेगा, तो तीन आदमी सात औरत का पांच दिन का काम किसको करना है, दस महिला को। दस महिला को कितना दिन में, यही पूछ रहा है कितना दिन में करेगा। अब इसको हम लोग हल करेंगे तो यहाँ क्या बोल रहा है, तीन आदमी सात औरत, यानी तीन आदमी सात औरत का क्षमता है कितना, तो तीन आदमी का मतलब थ्री मैन हो गया, तो थ्री, और एक आदमी का क्षमता कितना दे रहा है, एक आदमी का क्षमता ग्यारह, तो हो जाएगा तैतीस। सात औरत, सात औरत तो सात, और एक औरत का क्षमता है कितना वन, तो कितना हो जाएगा सात, तो सात तीन दस चालीस, यानी कि तीन आदमी सात औरत का एक दिन का क्षमता कितना आ गया चालीस। तो यहाँ हम लोग चालीस लिख देंगे, इंटू में ये वाला फाइव इक्वल टेन, और एक औरत का एक दिन का क्षमता कितना एक, तो एक हो जाएगा इंटू डी, यानी कितना दिन लगेगा यही निकालना है। तो जीरो से जीरो गया, पांच चौक बीस, डी का मान कितना आ गया बीस, यानी कि दस महिला को उसी काम को करने में कितना दिन का समय लगेगा बीस दिन का।
हम लोग का अगला प्रश्न है, एक पुरुष या दो महिलाएं या तीन बच्चे किसी काम को अट्ठासी दिन में कर सकते हैं। कहने का मतलब है यदि पुरुष करेगा तो एक पुरुष को अट्ठासी दिन का समय लगेगा, यदि महिला करेगी तो दो महिला को अट्ठासी दिन का समय लगेगा, और यदि बच्चा करता है तो तीन बच्चा को अट्ठासी दिन का समय लगेगा। ये अकेले अकेले काम करने का यहाँ क्षमता दिया गया है, यानी कि अकेले बच्चा करेगा यदि उसके साथ कोई काम न करे तो तीन बच्चा को काम करना होगा, तब काम वो अट्ठासी दिन में खत्म होगा। और वही काम यदि महिला करती है तो दो महिला को काम में काम को समाप्त करने में अट्ठासी दिन का समय लगेगा। और बोल रहा है तो एक पुरुष तथा एक महिला तथा एक बच्चा काम को कितना दिन में करेगा। तो सबसे पहले हम लोग को निकालना होगा कि सबका क्षमता है कितना। तो यहां देख रहे हैं एक पुरुष या दो महिला या तीन बच्चे, इसका मतलब है कि एक आदमी जितना काम कर सकता है उतना ही काम दो महिला यानी दो वोमेन करेगी, या उतना ही काम, क्या बोल रहा है, उतना ही काम तीन बच्चा कर सकता है यानी थ्री चाइल्ड। तो सबका क्षमता कितना होगा, एक दिन का काम करने का क्षमता, जहां याद दिया वहां हम लोग क्या कर देंगे, बराबर कर देंगे, और इसके बाद इसका क्षमता ज्ञात करेंगे। अब क्षमता कहां से आएगा, तो वन टू और थ्री का एल सी एम ज्ञात करेंगे, तो वन टू थ्री का एल सी एम आ जाएगा सिक्स। अब इस सिक्स को वन से भाग देंगे, कितना बार में जाएगा, छह बार में। दो से भाग देंगे छह को तो दो तिया छह, और इस थ्री से भाग देंगे छह को तो तीन दूना छह। ये अनुपात हम लोग का क्षमता आ गया किसका, आदमी, औरत और बच्चे का यानी चाइल्ड का। ये तो हो गया क्षमता। बोल रहा है कि एक पुरुष, एक महिला तथा एक बच्चा को काम में कितने दिन का समय लगेगा, तो काम में तो काम है कौन, जितना काम एक आदमी अट्ठासी दिन में करेगा, या फिर ऐसे बोले कि जितना काम दो महिला अट्ठासी दिन में कर सकती है, तो हम लोग पुरुष को ही लेकर बना सकते हैं। यहाँ हम लोग किसी को भी लेकर के बना सकते हैं, पुरुष को लेकर के बनाए, महिला को या बच्चे को। जैसे यहाँ पुरुष को छोड़ देते हैं, महिला को ही ले लेते हैं। इसका मतलब हुआ कि दो महिला का अट्ठासी दिन का काम, तो दो महिला का अट्ठासी दिन का काम करना है किसको, एक पुरुष, एक महिला, एक बच्चा, यानी कि जो काम यहाँ आएगा उसी काम को कौन करेगा, एक पुरुष, एक महिला, एक बच्चा। तो कितना समय लगेगा, तो एक पुरुष यानी वन मैन, एक महिला वन वोमेन और एक बच्चा यानी वन चाइल्ड को कितना समय लगेगा, यानी डी का अता पता नहीं है।
अब हम लोग यहाँ इसको सॉल्व करेंगे तो दो औरत, एक औरत का क्षमता कितना, तीन, तीन हो जाएगा यहाँ अट्ठासी। अब एक आदमी, एक औरत और एक बच्चे का क्षमता, तो एक आदमी, एक औरत, एक बच्चे का क्षमता कितना हो जाएगा, छह तीन नौ नौ दो ग्यारह, यानी कि एक आदमी, एक औरत और एक बच्चे का क्षमता हो गया ग्यारह इंटू कितना दिन लग रहा है नहीं मालूम। अब ग्यारह से काट देंगे, ग्यारह आठ अट्ठासी, गुना करेंगे दो तीन छः, छः आठ अड़तालीस, कितना आ गया डी का मान अड़तालीस। यानी कि जिस काम को दो महिला अट्ठासी दिन में कर सकती है उसी काम को एक आदमी, एक महिला, एक बच्चा यदि मिलके करेगा तो अड़तालीस दिन का समय लग जाएगा। हम लोग का अगला प्रश्न है, एक कार्य को पंद्रह पुरुष बीस दिन में कर सकता है, जबकि उसी कार्य को चौबीस महिलाएं बीस दिन में कर सकती हैं, तो दस पुरुष और आठ महिला उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगी? क्या बोल रहा है, एक पुरुष का पंद्रह दिन, एक पुरुष पंद्रह पंद्रह पुरुष एक कार्य पंद्रह आदमी बीस दिन में करेगा, यानी पंद्रह आदमी का, पंद्रह मैन का बीस दिन का काम कौन कर सकता है, चौबीस महिला बीस दिन में। चौबीस यानी ट्वेंटी फोर वोमेन कितना दिन में, ट्वेंटी डेज में। बोल रहा है एक कार्य को पंद्रह पुरुष बीस दिन में पूरा कर सकता है, जबकि उसी काम यानी जो काम यहाँ हुआ उसी काम को चौबीस महिला बीस दिन में कर सकती है, यानी महिला करेगी तो चौबीस दिन का समय लगेगा, ये बीस दिन का समय लगेगा, चौबीस महिला को यहाँ रहना होगा। तो हम लोग महिला और पुरुष का क्षमता निकाल लेंगे, तो बीस से बीस गया, तीन पाँच पंद्रह, तीन आठ चौबीस। अब क्षमता ज्ञात करना है तो क्षमता के लिए क्या करेंगे, जिसका क्षमता निकालना है उसके अपोजिट साइड में यानी उसके बराबर के बाद में देखेंगे कि कौन सा अंक है। तो m का मान निकालना है तो इसके बराबर के बाद देखेंगे क्या, आठ मिला, यानी कि आदमी का क्षमता कितना हो गया, आठ। उसी तरह से औरत का क्षमता ज्ञात करेंगे तो बराबर के दूसरे साइड में देखेंगे कौन सा अंक है, पांच, तो औरत का क्षमता हो गया पांच, यानी आदमी और औरत का एक दिन का क्षमता आ गया अनुपात में। हम लोग को निकालना क्या है कि दस आदमी आठ महिला उस काम को, उस काम मतलब किस काम को, यानी काम हम लोग के पास होना चाहिए किस काम को, जिस काम को पंद्रह आदमी बीस दिन में कर सकता है, या फिर ऐसे बोले कि जिस काम को चौबीस महिला बीस दिन में पूरा कर सकती है। किसी एक को लेकर के हम लोग काम निकाल लेंगे। हम लोग यहाँ इसको लेकर निकाल रहे हैं काम, पंद्रह आदमी का बीस दिन का काम, इसी काम को किसको करना है, दस पुरुष आठ महिला, दस पुरुष और आठ महिला यानी एट वोमेन को कितना दिन का समय लगेगा यही निकालना है। अब पंद्रह आदमी, एक आदमी का क्षमता कितना आठ, तो आदमी की जगह आदमी का क्षमता रखेंगे। अब यहाँ के क्या दे रहा है, दस आदमी आठ औरत का क्षमता, तो दस आदमी का मतलब टेन और एक आदमी का क्षमता कितना आठ, तो कितना हो जाएगा अस्सी। आठ औरत, आठ औरत का मतलब एट और एक औरत का क्षमता कितना पांच, तो आठ पाँचे चालीस, कितना हो गया एक सौ बीस। यानी कि दस आदमी आठ औरत, तो दस आदमी आठ औरत का क्षमता कितना आ गया one twenty, one twenty into D, कितना दिन लगेगा नहीं मालूम। तो जीरो से जीरो काट दिए, दो छक बारह, दो से काटेंगे दो चौक आठ, दो तिया छः, तीन से यहाँ काट देंगे पंद्रह को, तीन पचे पंद्रह, तो क्या आ गया पांच चौक बीस, यानी यहाँ बचा बीस और ये हो गया डी का मान। यानी कि जो काम पंद्रह पुरुष बीस दिन में करेगा उसी काम को दस पुरुष और आठ महिला कितना दिन में करेगी, बीस दिन में। हम लोग का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बीस दिन।